Hello and very warm welcome to TV ka PATAKA, your one stop destination for all entertainment news. Well दोस्तों, सीरियल Ghum hai kisi ke pyaar mein के अपकमिंग एपिसोड्स में आप लोगों को दिखने वाला है ज़बरदस्त ट्विस्ट, जब निनाद दे देगा यहाँ पर Savi और ishan को aashirwad. जी हाँ दोस्तों, ishan बहुत ज़्यादा उदास है। ishan भी पूरे तरीके से टूटा हुआ है क्योंकि उसके हालात भी ठीक नहीं है। रीवा की वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशानी में है। वहीं दूसरी तरफ दोस्तों यहाँ पर Savi अपने azubaa की वजह से हिम्मत हार चुकी है। ishan आता है, उसके azubaa के लिए गाना गाता है, जिसके बाद azubaa को थोड़ा बहुत अपना पुराना घर परिवार याद आने लगता है, लेकिन इन सब के बावजूद वो असलियत पहचान नहीं पाते और यहाँ पर सई और विराट कहने लगते हैं। जब दोनों यानी ishan और Savi एक दूसरे से अलग होते हैं, अलग-अलग जाकर बैठते हैं, तो निनाद को याद आता, आता है कि एक बार सई विराट को छोड़कर चली गई थी जब Savi पैदा हुई थी और पूरे तरीके से उनका परिवार टूट गया था। तो इसीलिए निनाद सई और विराट समझकर Savi और ishan को कहता है कि तुम दोनों एक हो जाओ, तुम दोनों अलग मत हो, तुम दोनों को साथ रहना होगा। और ऐसे में Savi और ishan एक दूसरे के पास आकर तो बैठते हैं, लेकिन बावजूद इसके azubaa जिद पर अड़ जाते हैं कि तुम दोनों को शादी करनी होगी, तुम दोनों मेरी आंखों के सामने शादी करोगे। और ऐसे में azubaa की आखिरी इच्छा को पूरा करने के लिए ishan Savi का हाथ थाम लेता है और कहता है कि मैं Savi से शादी करूंगा। Savi के सर पर दुल्हन की चुनरी डाल दी जाती है और ऐसे में एक नकली शादी दिखाई जाती है, लेकिन उस नकली शादी में भी ishan को Savi की मांग में सिंदूर भरना पड़ता है, गले में मंगलसूत्र भी पहनाना पड़ता है। लेकिन पूरे तरीके से इन दोनों के लिए ये शादी नकली थी, लेकिन azubaa के लिए असली थी और उन्होंने सच में उन दोनों को aashirwad भी दिया। अब अपने इस नकली रिश्ते को कितनी ज्यादा असलियत के साथ निभाएंगे ये दोनों, आने वाले एपिसोड में देखना दिलचस्प रहेगा। कहानी में आने वाला ये नया ट्विस्ट आपको कितना इंटरेस्टिंग लगा, कमेंट्स में हमें ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को याद से सब्सक्राइब कर लें।